Hi friends, welcome back to our channel. आज का वीडियो है aloe vera gel कैसे बनाना है देखते हैं। अगर फ्रेंड्स आप नए हैं मेरे चैनल पे, नए से देख रहे हो तो इस वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन आता है, उसे प्रेस कीजिए। बाद में बेल बटन आता है, उसको भी प्रेस कीजिए। एलोवेरा तो अच्छे से कट कर लिया है, उसे एक पाँच मिनट पानी से धो दीजिए या नहीं तो पानी में भिगो कर रख दीजिए। इसका जो येलो पार्ट है ना वो चल जाना चाहिए, बाद में ही आप इसको यूज़ कर सकते हो। हम एलोवेरा का पत्ता लिए थे ना, उसे साइड्स में कांटे होते हैं, वो चुभते हैं, इसलिए वो निकाल दीजिए। बहुत सारे फ्रेंड्स को हेयर फॉल हो रहा हो तो एलोवेरा को अप्लाई कीजिए। एलोवेरा आराम से अच्छे से काम करता है, आपको दो एप्लीकेशन से ही आपका हेयर फॉल रुक जाता है। ट्रस्ट मी, सही बहुत ही अच्छा काम करता है। आप aloe vera gel ऐसे ही निकाल लीजिए, उसे फ्रिज में रखे वन वीक तक स्टोर कर सकते हो, नहीं तो आप जब चाहे जब भी यूज़ कर सकते हो। जैसे बालों के लिए आंवला कितना अच्छा होता है, ऐसे ही स्किन के लिए एलोवेरा भी उतना ही अच्छा होता है, बहुत ही अच्छा होता है। आपके स्किन पे जो भी रिंकल्स है उसे हटा देता है, दाग धब्बे निकालने के लिए भी बहुत ही अच्छा काम करता है। एलोवेरा को तो साइड्स के कांटे हटा दिए थे ना, अब उसको बीच में से कट कर लीजिए। कट करने के बाद एक स्पून लेके उसका सारा जेल ऐसे ही निकाल लीजिए। Aloe vera gel निकालने का तरीका ये बहुत ही ईजी है। अगर आपके पास प्लांट हो, जब चाहे जब भी निकाल कर यूज़ कर सकते हो। इसे aloe vera gel को ऐसे निकाल के वन वीक तक स्टोर कर सकते हो। एलोवेरा का आइस क्यूब बना के यूज़ करने से ओपन पोर्स का प्रॉब्लम चल जाता है, स्किन भी बहुत ही ग्लो करने लगता है। आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो। हमको खाना बनाते हुए कभी जल जाए तो भी उस पर तुरंत ही एलोवेरा लगाए लगा लीजिए, अच्छे से कूल होता है। आपको बर्नर वगैरह मार्केट की प्राइस मार्केट की क्रीम्स लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। जहाँ जला है वहाँ एलोवेरा अप्लाई कीजिए, बहुत ही अच्छा काम करता है। आपको दाग नहीं पड़ता है, कूलिंग इफेक्ट देता है और जल्दी से कम हो जाता है। एलोवेरा के तो बहुत सारे बेनिफिट्स है, फ़ायदे हैं हेयर के लिए, स्किन के लिए। इसलिए aloe vera gel को आप चाहे तो फ्रिज में स्टोर कर लीजिए, या नहीं तो आपके पास प्लांट हो तो जब चाहे जब यूज़ कर सकते हो। बीच में का जो जेल पोर्शन है ना वो सारा हम तो निकाली थी। इसे आप मिक्सी जार में डाल के छान लेना है, क्योंकि ये क्यूब जैसे आ जाते हैं स्किन पे अप्लाई करने के लिए उतना अच्छा नहीं होता है, इसलिए मिक्सी जार में डाल के इसे छान लेना है। जब छान के एक बॉटल में डाल के स्टोर कर सकते हो। इस aloe vera gel को आप वन वीक तक आराम से स्टोर कर सकते हो। आप इसको आइस क्यूब बना के भी रख सकते हो, या नहीं तो ऐसे ही एक जार में डाल के भी रख सकते हो।
घर पे बनाया हुआ जेल ऐसे ही होता है फ्रेंड्स, मार्केट वाला जेल ऐसा बनता नहीं है। हमको दिखने में क्या एलोवेरा का फ़ायदे मिलना चाहिए है ना, इसलिए आप नेचुरल प्लांट ही ज़्यादा यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी मिलता है। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्सी कर लिया है। मिक्सी कर लेने के बाद ये थोड़ा वाटर जैसे हो गया है। एक एक बार ना थोड़ा जेली जैसे हो जाता है, एक एक बार थोड़ा वाटर जैसे हो जाता है। जैसे भी हो वो aloe vera gel ही है, आप आराम से यूज़ कर सकते हो। एक एक बार हम निकालने से जेल जैसा थोड़ा स्टिकी जैसा ही होता है। जब हम फ्रिज में रखते हो तो वो तीन चार दिन के बाद वो भी पानी जैसे ही हो जाता है, इसलिए आप डरने की ज़रूरत नहीं है, वो भी आराम से यूज़ कर सकते हो। ये देखिए हमारा aloe vera gel छानने के बाद थोड़ा सीरम जैसे जैसे वाटर जैसे हो गया है। इसे एक स्प्रे बॉटल में डाल के भी आप आराम से यूज़ कर सकते हो और एक Night cream जैसे भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप एक सीरम जैसे यूज़ करना चाहते हो तो इसे थोड़ा इसमें ही थोड़ा रोज़ वाटर, थोड़ा लेमन डाल के स्प्रे करके आप रात भर ऐसे ही छोड़ दे के आ, सो जाइए, ऐसे भी कर सकते हो। छोटा सा आइडिया है आपको, या नहीं तो आप डायरेक्ट ऐसे ही लगा सकते हो। रोज़ नाइट पे एलोवेरा को एक Night cream जैसे अप्लाई कीजिए, इससे आपके फेस पे जो भी दाग धब्बे हैं, रिंकल्स है, वो सारे हट जाते हैं। बहुत ही अच्छा काम करता है, आपको स्किन को भी टाइट करता है। आप देखिए मैं तो अभी अप्लाई की थी ना हैंड पे aloe vera gel, वो तो अच्छे से सूख गया है, अच्छे से स्किन ऑब्जर्व कर लेता है। एलोवेरा को इसके डब्बे में डाल के आप फ्रिज में आराम से स्टोर कर सकते हो, बहुत ही अच्छा होता है। स्किन में तो ऐसे ही ऑब्जर्व हो जाता है, स्किन पे जो भी लगाया हुआ जैसे नहीं होता है, इसलिए आप नाइट पे भी आराम से यूज़ कर सकते हो। मिक्सी जार में डाले बिना भी आप aloe vera gel को बना सकते हो, इसलिए एलोवेरा का प्लांट जो पत्ता है ना वो ले लीजिए और उसका बाजू में का जो भी कांटे हैं उसे हटा दीजिए, सेंटर में से ही कट कर लीजिए। इसे ये पीस को लेके आप कद्दूकस भी कर सकते हो। कद्दूकस करने से भी ये बहुत ही ज़्यादा है। आप एक चाकू लीजिए, एक एक ले, लेयर निकालते रहिए, इससे भी आपका aloe vera gel अच्छे से आ जाता है। इस aloe vera gel को आप छानने की ज़रूरत भी नहीं है। आप ध्यान देना है एक एक लेयर निकालते हुए निकालना है, या नहीं तो आप कोम से भी कर सकते हो, या नहीं तो इसे एक चाकू लेके भी आप आराम से एक एक लेयर निकालते हुए पूरा aloe vera gel को निकाल लीजिए। ये ऐसे निकालने से ना आपको मिक्सी जार में डालने की ज़रूरत नहीं होती है। ये भी बहुत इजी से आ जाता है।
Aloe vera gel और कोकोनट ऑयल मिला के भी एक मॉइस्चराइज़र क्रीम जैसे भी आप यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा होता है। आपका स्किन बहुत ही सॉफ्ट हो, होता है और जो भी हैंड्स पे रिंकल्स है वो भी चल जाते हैं। वो वाला मॉइस्चराइज़र क्रीम जैसे भी यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा होता है एलोवेरा और कोकोनट ऑयल। ऐसे ही धीरे धीरे पूरा जेल आप निकाल लीजिए। देखिए अच्छे से सॉफ्ट से जेल जैसे आ गया है। अगर आप एलोवेरा को ऐसे निकालते हो तो इसे छानने की ज़रूरत नहीं होती है और मिक्सी जार में डालने की ज़रूरत भी नहीं होती है। आप देखिए मैं तो सारा ऐसे ही निकाल ली थी। ये वाला जेल तो थोड़ा स्टिकी स्टिकी जैसे ही है। इसे भी एक जार में निकाल के फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। जब चाहे जब निकाल के इस aloe vera gel को आप पैक्स बना सकते हो, फेस पे आइस क्यूब जैसे रब कर सकते हो, या नहीं तो एक मॉइस्चराइज़र क्रीम जैसे अप्लाई कर सकते हो, एक Night cream जैसे यूज़ कर सकते हो। बहुत ही सारे फ़ायदे मिलते हैं आपको। आप ज़रूर एलोवेरा को यूज़ कीजिए। अगर आपके फ्रिजी हेयर हो तो aloe vera gel और कोकोनट ऑयल मिला के अच्छे से आपके हेयर पूरे अप्लाई कर लीजिए। आप इसको रात भर भी रख सकते हो या नहीं तो दो तीन घंटे भी रख सकते हो। बाद में कोई भी शैम्पू से शैम्पू कर लीजिए, आपके फ्रिजी हेयर चले जाते हैं। हेयर भी बहुत ही थिक होते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। जैसे भी यूज़ कीजिए एलोवेरा का तो यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छे फ़ायदे मिलते हैं आपकी स्किन को और हेयर को। ये देखिए, ये थोड़ा स्टिकी वाला जेल भी बिना छाने बिना मिक्सी में डाले हम aloe vera gel बना लिए थे। इसको ऐसे ही आप फ्रिज में रख दीजिए। आप जब चाहे जब एक Night cream जैसे थोड़ा सा निकाल लीजिए आपके हैंड्स को और नेक पे और फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। ऐसे ही सो जाइए, बहुत ही अच्छा होता है। मॉर्निंग आपका स्किन भी बहुत ही सॉफ्ट लगता है। और डेली यूज़ करने पे आपको धीरे धीरे फेस पे जो भी झाइयाँ है वो चल जाते हैं, रिंकल्स है वो भी चल जाते हैं। आपका स्किन भी बहुत ही यंग लुक दिखता है, आपका स्किन को टाइट करता है। ये बहुत ही अच्छी बात है कि aloe vera gel स्किन में तुरंत ही ऑब्जर्व हो जाता है। हे फ्रेंड्स, आज का मेरा वीडियो मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.